नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो आरआरबी के द्वारा जो NTPC 2019 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका जो रिज़ल्ट आया था वो रिज़ल्ट हम कैसे देखेंगे और ये जो रिज़ल्ट है इसमें क्या-क्या खामियां हैं इसके बारे में। तो चलिए हम सबसे पहले चलते हैं किसी भी आरआरबी के वेबसाइट पे। इस आपको गूगल क्रोम खोल लेना है। इसके बाद जिस आरआरबी में आपने अप्लाई किया है उस आरआरबी का के बारे में आपको सर्च कर देना है। जैसे अगर आपने आरआरबी अहमदाबाद में अप्लाई किया है तो आरआरबी अहमदाबाद लिख करके और इसको हम गूगल क्रोम में गूगल पे सर्च कर देते हैं। तो ये यहाँ पे जो आरआरबी का जो सबसे RRB Ahmedabad dot G O V dot in, जिसमें dot G O V dot in लगा हो वही उसका ओरिजिनल वेबसाइट होता है, या dot N I C dot in लगा हुआ रहता है। तो चलिए अब इस वेबसाइट को हम खोलते हैं और आपको बताते हैं कि ये जो रिजल्ट दिया गया हुआ है वो कहाँ दिया हुआ है। ये अब, ये अब आपको इसमें नीचे चले जाइए। ज़्यादातर में जो, जो भी वेबसाइट है उसके फर्स्ट पेज पे ही, जो होम पेज है उसी पे दिया हुआ है। अगर वहाँ से नहीं मिलता है तो आप इसका जो साइड में जो दिया हुआ है ये स्लाइड, उसमें भी आप देख करके रिजल्ट सेक्शन में जा करके चेक कर सकते हैं। यहाँ सबसे होम पेज पे ही दिया हुआ है। तो यहाँ जो click here for the C B T one result के लिए जो दिया हुआ है ये, ये लिंक हम लोग क्लिक करके और इस रिजल्ट के बारे में देखेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और रिजल्ट को डाउनलोड करते हैं और आपको बताते हैं। ये रिजल्ट डाउनलोड हो चुका है और यहाँ स्टार्टिंग से हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या-क्या बात लिखा हुआ है। Government of India ministry of railway के द्वारा ये रिजल्ट जारी किया गया है और ये N T P C C E N number zero one two thousand nineteen का रिजल्ट, जो N T P C non technical popular category graduate and under graduate post के लिए है, उसके लिए ये रिजल्ट जारी किया गया हुआ है। तो आइए दोस्तों, अब हम आपको सबसे जो फर्स्ट नंबर में यहाँ पे जो नोटिस में लिखा हुआ है, द बताया गया है कि the first stage computer based test was conducted on twenty eight December, जो 28 दिसंबर 2020 से लेकर के 31 जुलाई 2021 तक ये जो एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम लिया गया था N T P C C N zero one two thousand nineteen के अंतर्गत। इसका रिजल्ट दिया गया हुआ है। द कैंडिडेट जिनका रिजल्ट यहाँ पे दिया गया हो वो प्रोविजनली शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं सेकेंड स्टेज सीबीटी में शामिल होने के लिए। ये फर्स्ट स्टेज सीबीटी था, सीबीटी था और सेकेंड स्टेज में जिनका भी यहाँ पे नंबर दिया गया हुआ रोल नंबर, वो सेकेंड स्टेज सीबीटी में शामिल हो सकते हैं। और ये जो रिजल्ट है वो मेरिट के बेस्ट पे शॉर्ट लिस्टेड किया हुआ है, प्रेफरेंस फॉर, और जो आपने पोस्ट सिलेक्शन सेलेक्ट किया था उस पोस्ट के प्रीफरेंस के आधार पर और आपके मेरिट के आधार पर ये रिजल्ट तैयार किया गया हुआ है।
और जो सेकेंड लिस्ट में जो भी कैंडिडेट आगे बताया जा रहा है कि जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट किए गया उनको उसी में जो उनका जो कैटेगरी है उसके अनुसार भी वो प्राथमिकता दिया गया हुआ है। और इसके बाद जितने भी कैंडिडेट है उनका परफॉर्मेंस के आधार पर सेकंड सीबीटी के लिए बुलाया जाएगा। और इसके बाद उनका, उनको जो भी सेकंड सीबीटी के साथ साथ उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अगर ज़रूरी है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। और अगर 10 दिन पहले इसमें बताया जा रहा है कि सेकेंड स्टेज का जो भी टेंटेटिव डेट 14 फरवरी 2022 से 18 फरवरी 2022 के बीच में हो सकता है सेकेंड सेकेंड सीबीटी। और जितना भी कैंडिडेट यहाँ पे इसमें अपीयर है उनको इसके वेबसाइट को बराबर देखते रहना चाहिए और यहीं से इसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी आगे जो भी प्रोसेस होता है इसके बारे में। और इसमें आगे बता रहे हैं कि इसके इस रिजल्ट को तैयार करने में बहुत सारा जो होना चाहिए इसमें मतलब सावधानी रखी गई है, लेकिन फिर भी कोई त्रुटि होता है या टाइपोग्राफिकल मिस्टेक होता है तो इसके लिए आरआरबी या को, कोई भी आरआरबी जिम्मे आरआरबी इसके लिए मतलब कि क्षमा प्रार्थी है, क्षमा चाहती है। और सभी स्टूडेंट को ये एडवाइस दिया जाता है कि आरआरबी के वेबसाइट को बराबर चेक करते रहें और जिससे उनको पता चल सके कि आने वाला कोई भी नोटिस या कोई भी नोटिफिकेशन है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इसमें ये बताया गया हुआ है कि जो जो इसका जो second all candidate shall be advise through official website of email. अगर जो इसका सेकेंड सीबीटी होगा तो सीबीटी के जिस दिन उनका सीबीटी रहेगा उससे 10 दिन पहले, सेकेंड स्टेज से 10 दिन पहले उनको ईमेल या मैसेज के द्वारा इन्फॉर्म आरआरबी के द्वारा कर दिया जाएगा। और जो एग्ज़ाम डेट रहेगा सीबीटी सेकेंड का, उससे 4 दिन पहले वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और ये आप नीचे देख सकते हैं कि ये जो एक, ये जो नया मतलब पैटर्न रेलवे ने लागू किया है, ये जो रिजल्ट जारी किया इसमें लेवल वाइज जारी किया गया हुआ है कि मतलब जो पोस्ट है उस पोस्ट का जो लेवल है उस लेवल वाइज में आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये level wise name of roll number of shortlisted candidate, और ये मेरिट में नहीं है, केवल असेंडिंग ऑर्डर में रोल नंबर वाइज दिया हुआ है, लेकिन ये लेवल वाइज। अब इस लेवल में जितना भी स्टूडेंट है लेवल 2 के लिए, फिर लेवल 3, फिर लेवल 4, इस तरह से हर स्टूडेंट का दिया हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट का जिसने किसी ने भी एग्ज़ाम दिया है, यहाँ पे सर्च बार में जा करके और अपना रोल नंबर टाइप करके चेक कर सकते हैं कि उनका रिजल्ट है या नहीं है। इस तरह के रिजल्ट में एक जो सबसे बड़ी दुविधा या सबसे बड़ा जो कमी नज़र आ रहा है कि एक ही स्टूडेंट का जिसका ज़्यादा नंबर है वो बहुत सारा पोस्ट में एक सेलेक्टेड हो जाएगा।
उसके सिलेक्शन बहुत सारा पोस्ट पे हो जाएगा और कोई स्टूडेंट है उसका किसी भी पोस्ट पे नहीं होगा। और जो मतलब कोई भी अगर स्टूडेंट है अगर वो सिलेक्ट होता है तो वो तो केवल एक ही जॉब करेगा ना, एक ही एक ही जॉब उसको चाहिए, एक ही किसी पोस्ट पे जॉब करेगा। लेकिन उसके वजह से अगर वो चार जगह शॉर्ट लिस्टेड होता है तो चार जगह का जो सीट है वो तो खाली रह जाएगा ना, या एक किसी नया कैंडिडेट को जॉब मिल सकता था वो जॉब तो उसको नहीं मिलेगा। जैसे देख लीजिए वो वहाँ पे लेवल वन या लेवल टू, लेवल टू का वो शॉर्ट लिस्ट, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट था, ये देखिए यहाँ पे लेवल फाइव, फाइव का है। तो हर मतलब कि जो भी पोस्ट है उसके हर लेवल के अनुसार, पोस्ट के लेवल के अनुसार रिजल्ट तैयार किया गया है और उसमें एक ही कैंडिडेट कई जगह सेलेक्ट हो गया हुआ है। और, और जो मतलब कि हर लेवल का अलग-अलग कट ऑफ लिस्ट जारी किया गया है। यूआर का, यूआर के लिए अलग जो कट ऑफ है, ओबीसी के लिए अलग कट ऑफ है, हर लेवल के हर पोस्ट समझ लीजिए कि हर पोस्ट के अनुसार हो गया हुआ है। तो ये एक कमी इस रिजल्ट में देखा जा रहा है और अगर आप लोगों के भी ये कमी महसूस होता है तो हम लोग इसके, इसके लिए रेलवे बोर्ड का फिर ध्यान आकर्षण कराना होगा और हो सके तो इस रिजल्ट को फिर से जारी करने के लिए अनुरोध किया जा सकता है। धन्यवाद।
ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।